जय श्री कृष्णा, स्वागत है आपका साथी त्रिशला के साथ। कैसे हैं आप लोग? आज एक विशेष चीज़ पर आपसे बात करने आई हूँ। अक्सर ऐसा होता है ना कि हम कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ करते ही रहते हैं और हमारे जीवन में उससे हमें पीड़ाएं मिलती ही रहती हैं। जैसे कुछ लोगों को खेलने का बहुत शौक होता है और खेल खेल में चोट भी बहुत लगती है। कुछ लोगों को ड्राइविंग का बहुत शौक होता है और उस ड्राइविंग में एक्सीडेंट्स बहुत होते हैं। कुछ लोगों को बाइक्स चलानी होती है तो कुछ लोगों को साइकिल चलाने का बहुत शौक होता है। कुछ लोग तो चलते चलते ही भिड़ते रहते हैं और कुछ लोगों को खाने का इतना शौक होता है कि उन्हें नाना प्रकार की छोटी मोटी समस्याएं शरीर में हमेशा बनी रहती हैं। आज हम आपको बताएंगे कि क्यों आपका शरीर बार-बार पीड़ा में आता है, क्यों शारीरिक कष्ट आपको इतना सताता है, कौन से ऐसे ग्रह हैं जो आपके जीवन में बार-बार दर्द या फिर तकलीफें उत्पन्न करने का कार्य करते हैं। पहली चीज़ तो मैं आपको ये बता दूं, जब कोई इंसान शारीरिक कष्ट झेलता है तो वो कष्ट उसका होता है, कोई दूसरा उसके अंदर शामिल नहीं होता है। किसी और की वजह से वो कष्ट उसे प्राप्त नहीं होता है। इसका मतलब ये है, एक एस्ट्रोलॉजर की तरह बताऊं तो ये पूरा का पूरा आपके कर्मों का भार होता है। आपके ग्रह आपको जो देते हैं वही आप यहाँ से प्राप्त करते हैं। चलिए जी, इस श्रृंखला में और भी बहुत सारी रोचक जानकारियां देने से पहले मैं आपको ये तो बता दूं कि मैं आपके एस्ट्रोलॉजर हूँ, वास्तुशास्त्री हूँ, चेहरा भी पढ़ती हूँ, आवाज़ भी पढ़ती हूँ और हाथों की लकीरें भी पढ़ लेती हूँ। लेकिन उससे पहले चूंकि आपकी सारथी हूँ, इसीलिए आपको रोज कुछ नया, अलग और अद्भुत बताने चली आती हूँ। जब हमें बार-बार शरीर में चोटें लगे, बार-बार शरीर को कष्ट हो, और कैसा कष्ट? जिसमें ब्लड ना निकले, ऐसा कष्ट जिसमें हमें दर्द तो उत्पन्न हो लेकिन हमारे शरीर का रक्त बाहर ना निकले, इसका सबसे प्रमुख कारण होता है शनि। शनि जब भी पीड़ा देगा, शनि की पीड़ा चालू होती है आपके पैर के अंगूठे से, बढ़ते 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 शनि केवल लाकर आपको कमर तक ही दर्द देगा, उसके ऊपर का कष्ट शनि कभी नहीं आपको देगा। क्यों? क्योंकि शनि का बस उतना ही सीमित एरिया होता है। अगर आपको बार-बार चोट लगने पर रक्त प्रवाह हो तो इसी एरिया पे, यानी कि आपके शरीर के निचले हिस्से पर आधिपत्य हो जाता है केतु महाराज का।
रक्त प्रवाह हो गया तो यहां पर कष्ट कौन दे रहा है? केतु दे रहा है। चलिए जी, अगर आपको आपके कमर से लेकर गर्दन तक के भाग पर कष्ट आता है जिसमें रक्त प्रवाह नहीं होता, इंटरनल इंजरीज होती हैं, लीवर, किडनी, गॉल ब्लैडर, ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं अगर आपकी इफेक्टेड हो रही हैं, इसका प्रमुख कारण होते हैं बृहस्पति गुरु जुपिटर। अगर इंटरनल किसी रीजन से ब्लीडिंग चालू होती है, इंटरनल किसी रीजन से कुछ ऐसा बन जाता है जैसे यूट्रस के अंदर सिस्ट, बॉडी के अंदर कैंसर के छोटे-छोटे पार्टिकल्स, इस तरह की अगर चीज़ें आपकी बॉडी में बननी स्टार्ट हो गई हैं, इसका सबसे प्रमुख कारण होता है हमारे सेनापति मंगल। अब गर्दन से ऊपर सिर तक का जो भाग होता है, इसमें आपको जो भी तकलीफें आती हैं जिसमें रक्त प्रवाह नहीं हो रहा, यानी कि आंखों में दर्द रहता है, आंखें लाल रहती हैं, आंखों में सूजन रहती है, कान में दर्द रहता है, सिर में दर्द रहता है, इन सब का कारण मुख्य तौर पर होते हैं सूर्यदेव। लेकिन अगर यहीं पर रक्त प्रवाह जैसी चीजें चालू हो गई, जैसे कि आपको बहुत पिंपल्स होते हैं और उसमें से ब्लड निकलता है, आपको बार बार बॉडी पे, खास करके आपके स्किन, आपके चेहरे पे कट्स लगते हैं और उसमें से ब्लड लॉस होता है, इसका सबसे प्रमुख कारण होता है चंद्रमा। चंद्रमा जल है, प्रवाह का काम करता है, यानी कि अगर आपके चेहरे पे किसी भी तरह का कोई कट होता है, ब्लड लॉस होता है, तो इसका प्रमुख कारण होते हैं चंद्रमा। इंटरनल जो पार्ट्स होते हैं, जो हमारे गुप्तांग होते हैं, उन पर किसी भी तरह का अगर कोई ऐसा प्रभाव आता है जिसकी वजह से आपको दिक्कत आने लगती है, जैसे कि आपको नपुंसकता आने लगती है, आपकी बॉडी के अंदर आपका वो पार्ट बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाता है, नाना प्रकार की और सारी बहुत सारी डिजीजेस हैं, एड्स हो जाता है लोगों को और बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, इसका मुख्य कारण होते हैं बुध। और अगर इसके अलावा आपको कोई ऐसी बीमारी हो जाती है जिससे आपको इन्फेक्शन होने लगता है स्टमक में या आपके गुप्तांग में, तो इसका प्रमुख कारण होते हैं शुक्रदेव। नसों में दिक्कत आ जाए, राहु सबसे बड़ा कारण है। तो देखा आपने कैसे हमारी छोटी से छोटी चीजों पर भी हर ग्रह अपना कब्जा मार कर बैठे हैं।
अब भाई हमें तो ये तो पता चल गया कि हमारे ग्रह हमें किस तरीके से पीड़ा दे रहे हैं, पर इनसे निकलने का सरल उपाय क्या है? घरेलू ऐसा क्या उपाय है जिससे हम इन ग्रहों से, सारे नौ ग्रहों से अपने शारीरिक कष्ट को खत्म कर लें? तो उसके लिए आपकी ये सारथी बैठी है ना, आपको अद्भुत सारथी उपाय देने के लिए। तो उठाइए कॉपी पेन और लिखिए आज के महा उपाय। सबसे पहले आपके घर का वास्तु ठीक होना बहुत ज़रूरी है। जब भी आपको हेल्थ प्रॉब्लम आए, डेफिनेटली आपके घर का वास्तु आपको इफेक्ट करता ही करता है। आपके घर का नॉर्थ और आपके घर का साउथ, ये दो मुख्य ऐसी दिशाएं होती हैं जो आपके हेल्थ को लेकर आपको बहुत ज़्यादा तकलीफें देना स्टार्ट कर देती हैं। दूसरी चीज़, जब आपको लगे कि आपके घर का वास्तु ज़रा भी डगमगा रहा है, नित नियम से अपने घर के अंदर गूगल लोबान का धुआं ज़रूर देना चालू करिए, लेकिन उसके ऊपर एक मुट्ठी पीली सरसों डालकर ये काम करेंगे तो शारीरिक कष्टों से मुक्ति मिलेगी। गाय का जो उपला होता है ना, उसके ऊपर अगर आप थोड़ा सा घर में बना हुआ काजल लगाकर उसके ऊपर कपूर रखकर और दो लौंग रखकर उसकी धूरी आप देते हैं और उसके ऊपर आप ऐसे खड़े हो जाते हैं जैसे वो धूरी आपकी बॉडी में नीचे से ऊपर की तरफ आए, आप उस धुएं की लपेट में आ जाएं। अगर आप इस तरीके से ये वाली क्रिया करते हैं तो आपके शारीरिक कष्ट आपके नौ ग्रहों के आने की वजह से, किसी भी ग्रह से आपको पीड़ा हो रही हो, आपको उससे निदान मिलता ही मिलता है। अगर आप बहुत ज़्यादा शारीरिक कष्ट में रहते हैं, चलते चलते चोट लग गई, चाकू से हाथ कट गया, हम कुछ और कर रहे थे, हम लेटने गए, आ पैर खिंच गया, आए दिन पैर में दर्द बना हुआ है, कष्ट कोई बहुत बड़े नहीं है जो लॉन्ग रन तक चले, जिनके लिए दवाइयों पे जीना पड़े, लेकिन कष्ट तो कष्ट है ना जी। शरीर में कष्ट आया तो इंसान थोड़ा तो डाइवर्ट होता ही है ना। शारीरिक सुख पाना चाहते हैं तो आपको अपने वजन के बराबर सप्त धान ले लेना चाहिए। उसे एक बड़े लोहे के कंटेनर में भर लीजिए और रोजाना एक मुट्ठी उसमें से निकालकर अनाज पक्षियों को खिलाना आरंभ कर दीजिए। जब कभी भी इस जीवन में कर पाएं, एक बार अपने वजन के बराबर का तुला दान जरूर करिएगा। और एक सबसे आसान तरीका बताती हूँ, एक तराजू में स्वयं बैठ जाइए, एक तरफ एक कटोरी चावल रखिए, उसके ऊपर दो तुलसी पत्र रखिए और वो चावल की कटोरी और तुलसी पत्र ठाकुर जी को चढ़ा दीजिए, आपके सारे कष्ट हर लिए जाएंगे और ठाकुर जी का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो जाएगा। चले मेरी जान, आज के लिए बस इतना ही। फिर आऊंगी कुछ नया, कुछ अलग, कुछ अद्भुत लेकर। तब तक के लिए मुस्कुराते रहिएगा, रिश्तों में मजबूती बना के रखिएगा, अपने साथी के साथ यूं ही जुड़े रहिएगा, प्यार देते रहिएगा, प्यार लेते रहिएगा, ख्याल रखिएगा अपना और उनका जिनसे आप प्यार करते हैं। मैं जल्द मिलने आऊंगी, लेकिन उससे पहले प्लीज़ अपने चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आपका कौन सा ग्रह आपको शारीरिक कष्ट दे रहा है ये जानने के लिए दिए गए नंबर्स पे कॉल करिए, व्हाट्सअप करिए या फिर मैसेज करिए। अपॉइंटमेंट लेकर ही आपकी मुझसे बात हो पाएगी, तो प्लीज़ अपॉइंटमेंट लेकर ही आप मुझसे बात करिए। चलें, हम जल्द आपसे मिलने आएंगे, तब तक के लिए ख्याल रखिएगा अपना। Love you all, take care, जय श्री कृष्ण।